वेलकम तो ओल आफ यू उम्मीद है आप सभी ने हमारी फस्ट वीडियो जो की इंट्रोड़क्शन वीडियो थी वह आप सभी ने देखी होगी क्योंकि उसे एक बार जरूर देखिए क्योंकि उसे देखने के बाद ही आप सभी को बता चलेगा कि इस चैनल पर हमारा क्या टा सबसे पहले हमारा टार्गेट था मैट्स को कवर कराना देखिए अध्यान से मैट्स का अपका सिल्वस स्टार्ट करने जा रहा हूं देखिए सबसे पहले मैट्स में जब आप देखेंगे जातर यूपी बॉर्ड में मैट्स में ये वाली बुक चलती है मुरारी प्रिकाशन है ये नवीब वयापारी गडित इसमें आप देखेंगे सबसे पहले हम इसका सिलेवस देखते हैं जब आप सिलेवस देखेंगे इसका तो आपको दिखेगा कि सबसे पहले चप्टर सबसे पहले चप्टर का नाम है वर्ग दुई घात समीगरान का सिद्धामत नंबर दो समानतर श्रिणी नंबर तीन गड़ोतर श्रिणी नंबर चार हरात्मक श्रिणी नंबर पांच किरमचे और संचे और नंबर छे दुई पत पिर में नंबर साथ घातिया पिर में नंबर प्राट लगू गड़क या शिरणी जो कि आपका टोटल मिलाकर 50 marks यानि कि 50 number का है टोटल कितने numbers का 50 number का उसके बाद यह आपकी सामन्य सांखी की जिसमें theory और numerical portion दोनों है 50 number का यह है यह टोटल मिलाकर आपका 50 50 marks की बीचगड़ी और 50 marks की आपकी सांखी की दोनों मिलाकर आपका जो paper बनेगा वो कितने number का बनेगा सो number का अब मैं आपको अपने इस channel पर इस पूरी book का solution प्रोवाइड रहूँगा जो कि आपको बहुत अच्छे से नजर आ रही होगी नवील वयाफारी कड़ी एक बार मैं आपको chapter फिर से दुबारा दिखाना चाहूँगा आप पूरा syllabus चाहे तो screenshot ले सकते हैं आपको दिख रहा होगा बीजगड़ित में है इसमें 8 chapters और आपके सांग्की की बात करें सांग्की की में 7 chapters है दो वह एक बात समझोगा इसमें जो यह बिन दिया ने यह लगोगड़क प्रति लगोगड़क के सामधने ग्यान यह भी आप इसे chapter समझे 8 हुआ इन्होंने यह आप जब देखेंगे तो एक बुक यह भी है हमारे पास जो कि यूपी बूर्ड में बहुत ज्यादा फेमस है बहुत ज्यादा यह बुक चलती है एक्टिव की इसके अंदर भी आप देखेंगे तो आपको एक बाद करा लेकों आप इसमें यह जो अंक गलित का portion है आप इस चेप्टर इसके दूसरे नंबर पर है यह जो एक्टिव की दूब कर दिखेंगे इसमें आपको ईक्टर इसका कारान पतम हो क्या है इसके अंदर एक जहितल नंबर चार बबी दिचल ऑद मिस्टलीने श इनीह यह सिरीज इन यह यूपी बूर्ड के सिल्स से खतम कर दी गई है लेकिन बात आती है बुक में क्यों शोगरा जा रहा है बुक में इसे इसले शोगरा जा रहा है क्योंकि अभी बुक रिवाइज़ नहीं हुई है बुक रिवाइज़ होगी इस चेप्टर को खतम कर दिया जाएगा मुरारी की जो बुक है वो रिवाइज़ हो चुकी है इसलिए इसमें ये चप्टर शो नहीं किया जा रहा है ठीक अब बात आई कि अभी भी इसमें आठ चप्टर है इसमें नो चप्टर है तो सुनिए अब एक चीज धिया हम से देखिए देखो इसमें च्छटे नम्मर पर दूईपत पिरमे चप्टर है दूईपत इसके साथ में चप्टर में और आठीटिया आठ्वे चप्टर में तो आप कोई सी जी बुक से करें इसमें कोई दिक्कत नहीं है अच्छा एक बुक और फेमा से देखिए यह तीन बुक हैं जो मैं आपको इस चैनल पर कराने माना है यह जो कि यूपी बूर्ड में इंग् आप पार्ट ओब सुलेवस यह हमारे सिसलेवस का पार्ट नहीं है इस., बिल्कुल भूल जाएंगे, मिसलेनब्स को साथ नहीं करेंगे पर लियुक से जो मार्कृट में नहीं पुखाएंगे ये इसमें ये चेप्टर फालत हुए मिसलेनियस एक्वेशन ये बहुत पहले हुआ करता था चेप्टर 2015 से पहले 2015 के बात से इस चेप्टर का कोई महद्व नहीं रहा यूपी बूर्ड के जिले बसम है और मिसलेनियस सेरीज 2016 से खतम किया गया है तो इसलिए अब आप इसमें भी देख सकते हैं इसमें भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, सोरी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, अब ओवरॉल आठ ही चेप्टर आपके इसमें है और स्टेटिस्टिक्स बिल्कुल सें पाइट है चाहे इसमें इसने फाइट पाइट से डिवाइट कर रगा है या आप देख सकते हैं मुरारी वाली किताब में इसमें इसे आठ भागों बाट रखा है या फिर हम तीसरी बुक की बात करें तीसरी जो बुक है वो है आपकी एक्टिव की इसे भी एक बार देख लें, इस एक्टिव में इसे जो स्टाटिस्टिक्स है, इसको इसने क्लियर आठ भागों पाट रखा है, इस स्टाटिस्टिक्स बिल्कुल सेम है, बस एक चेप्टर के ओपर नीचे था, वो मैंने आपको क्लियर कर दिया, अब देखिए, सबसे पहले, मैं आपको जो सॉल्व कराऊंगा, मैं कराऊंगा मुरारी की किताब, और मैं मुरारी के भी कुश्टिक्स आपको, सिर्फ इसमें देखिए मुरारी की बुक में एक बहुत बड़ा पहनी चेट है, जैसे कि हम सबसे पहले स्टाट करने जा रहे हैं, दूसरे चेप्टर स्ट लिए कितने कितने वीडियो लेंगी, दोगो यह जो चेप्टर फरस्ट है, आप यह मानिए है, एप्रॉक्सिमेटली चार वीडियो में खतम हो जाता है, लेकिन मैं सब में यह मान पर सलता हूँ, कि हर चेप्टर पे हमें कम से कम पांच वीडियो तो बनानी ही पढ़ेंगी यह आपका पूरा टॉपिक कम्प्लिट वावर है, तो उस आप से एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, और आठ पंजे, आपके चालिस, चालिस तो यह, और उसके बाद स्टैटिस्टिक्स ही बात करें, आपके पंदरे लेक्चर का होता ही है, इसलिवस पंदरे यह पंच पंच पंदर में प्रोवाइड करा दी जाएंगे, जैसे कहा दीख रहे हैं, आपका आज, फ、स्ट लेक्चर जिए जायाएगा, फस्ट लेक्चर प्लट तक ये जाजा रहा है आपका, क्यारे मई को आपको इसका फर्स लेक्चर अप्लोड करा जा रहा है हर संडे ओफ रहेगा लेकिन उसके अलावा अब भी लगा लीजिए मैं मैं जून जून और आपके जुलाई के पहले हफ़ते तक या अप्रॉक्सिमेटले 15 जुलाई तक हम आपका कोर्स बिल्कुल सभी को दिख रहा होगा चैप्टर नंबर दो यह रहा समांतर स्रेणी देखिए जरा इस चैप्टर के बारे में क्या है इस चैप्टर के लना पहला चैप्टर इसके बार पहले जो कराएंगे हम मेन एपी जीपी एचपी यानि कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जिओमेट् और श्रेणी अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन देखिए कराएंगे इस बुक में से लेकिन जिनके पास हम पब्लिकेशन की है वो हम पब्लिकेशन में से करें जिनके पास एक्टिव की बुक है वो एक्टिव में से करें बाकी आपके चाहे एक डाउट हों दस हों या जितने म पर इसमें डाउट हो आप हमें कमेंट बॉक्स में कुश्चन नंबर लिखके और भूक का नाम लिखके मेंसिज करें या फिर आप हमारे वाटसप ग्रूप में तो एड़ होई चुके हैं जाता से जदा और टेलिग्राम ग्रूप में भी एड हो जाएं और एड होने के बाद आप हमें जो भी question है उसका photo click करके हमें personaly whatsapp कर सकते हैं ताकि उस समस्य जगा आपका समाधन अगली वीडियो में कर दीजाए अगली वीडियो में हम आगे जब ही चले करेंगे जब आपके सारे doubt clear हो जाएंगे उससे पहले बिल्कुल आगे नहीं चलेंगे हंट्रेट परसेंट आपको इस पर सिलेबस कवर कराऊंगा और बस जातर दिन नहीं पचपन से साथ दिन में आपका पूरा maths solve आपके पास होता देखिए और बाकी जो पेपर की बात है कि यूबी बूर्ड में maths का पेपर कैसा आता है है ropolitan किस चैप्टर में सबसे जादा आता है वो सब बात की बात है पहले हम कोर्स फिनिश करते हैं बस देखिए सबसे पहला मैं स्टाट करने आ रहे है समान तरशेयनी इसमा आप सबसे पहले देखेंगे अब जैसे कि मैंने इसकी डेफिनिशन लिख दी है बस सिर्फ ए की परिवाशा है बस theoretical ए की concept है बाके तो सब numerical है और numerical भी बिल्कुल practical है आपको एक भी formula मतलने की जरूपनी है अब फारे formula को बनाने सिखाते हूँ देखिए समांतर शियर्णी ऐसी सिर्णी जिसके पदों में समांतर हो समांतर शियर्णी कहलाती है a series that has the same difference in terms is called mathematical progression देखिए example first जैसे कि example first है अभी मैंने इसके परिवाशाओं आपको समझा है नहीं है क्यों numerical करते करते हैं आपको कुछ समझ मां जायागा देखिए example first आपको अच्छे से दिखर होगा example first मैं एक वर पढ़ देता हूँ स्रियर्णी चौधे कुमा बारे कुमा दस कुमा आठ कुमा च्छे कुमा चार अप्टू डॉट डॉट का पंदरमा पदकात कीजिए देखिए आओ सबसे पहले में इस कुश्चन को लिख लेता हूँ यहाँ पर स्रियर्णी चौधे कुमा बारे कुमा तस कुमा आठ कुमा च्छे कुमा चार अप्टू डॉट डॉट का पंदरमा पद ग्यात कीजिए पंदरमा पद ग्यात करो तो देखिए इसका स्लुशन बिल्कुल जैसे स्लुशन करूँगा गारे बिल्कुल ऑरिजिनल यही तरीग महां必 आइखिए स्मांतर श्यॉट लेकिन इसके लिए सब से चेक कर लेतेंकि TVs समांतर ही हा तो देखिए समांतर श्यॉटू को टो करने पर श्रीयनी की जाज करने पर जाब श्रीयनी की जाज करेंगे सबसे पहले कंडिशन लगाएंगे second minus first बरावर third minus second अब इसका मतलब क्या है देखें ये first ये second ये third ऐसे अप्तुर डॉट डॉट fourth, fifth, sixth अप्तुर डॉट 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 चलता रहेगा तो second second digit क्या है 12 first 14 third 10 और second क्या है 12 कितना का difference minus 2 और यहां भी कितना का difference minus 2 both are equal अब आप इसे ध्यान से देखेंगे तो दोनों क्या है equal सबसे पहले आपको ये condition satisfied करनी है both are equal अगर ये दोनों equal है तो जो हमें question दिया हुआ वो समानतर शेनी यानि या ये AP mathematical progression है वरना वो AP नहीं है अब हम इसके बात करते है किसका solution कैसे खरें तो देखें पंदरवापत पंदरवापत चाहे तो हम ऐसे भी निकाल सकते है सबसे पहले एक rough calculation समझेंगे देखें पहला पत क्या चौद है दूसरा पत क्या बार है तीसरा पत क्या दस चौथा पत क्या चौद है और आपका ये पंदर है या आपका अंजरा आगे है मैनस के चौद है एक बार रखाउंट कर लीजे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे तेरे चौद है पंदर है यानि कि इस स्रेणी का जो पंदर में पत होगा वो माइनस 14 होगा यानि कि 14 नेगिटिव 14 अब एक बास समझे है पेपर में ऐसा प्रेजेंटेशन थोड़ी करनी है और फिर दूसरी बात आई कि फॉर्मला बनाया है क्यों इसकी बात आता हूँ देखे पेपर में आपको करने का तरीका क्या होगा पेपर में हमारा तरीका यह होगा सबसे पहले हम इस कुश्चन की पूरी डिटेल इस तरीके से लिखेंगे देखे इसका फस्ट फस्ट नंबर क्या है 14 तो हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले प्रिथम पद ए ए बरावर फोटी उसके बाद जब आगे चलिए तो चौध है और बारे में कितने का डिफरेंस है दो का तो उसे बूलते हैं पदांतर पदांतर डी बरावर यानि कि डिफरेंस या कॉमें डिफरेंस भी बोल देते हैं और फर्स्ट कितनी है इसमें डिफरेंस कितने का डिफरेंस है माइनस दो का हमें कौन सा पत करना पंदर है तो देखे यहां किसा पहले पदो की संख्या पदो की संख्या पदो की संख्या है एन बरावर 15 तो हम सबसे पहले जो फॉर्मूल लगाएंगे फॉर्मूल हम लगाएंगे TN बरावर A पिलस N माइनस 1 इंटू D A क्या है फॉर्टीन्थ पिलस N, N क्या है पंदर है माइनस 1 गुड़ा D, D कमाण क्या माइनस के दो अब ये नॉर्मल कैलिपलेशन है ये तो सभी आप कर लिएंगे 14 प्लस अंदर हम से एक है 14 गुड़ा माइनस के दो 14 प्लस माइनस माइनस 14 दूनिय 28 और 14 में 28 वे आप क्या है अब बात आई कि सर जब हम इसे प्रैक्टिकल निकाल सकते हैं तो उसमें फिर फॉर्मले का रोल क्या रहागिया जब हमने ये फॉर्मले लगाया है इसका रोल इसमें क्या रहा तो ज़रा एक मिनट गोर करो आप से 15 मापत पूछा तो आपने उसे बिना फॉर्मले के भी निकाल दिया लेकिए सब्वोज यहां पर पंद्रे की जगह हमसे 150 मापत पूछ लेता या 150 की जगह वो बोलते था पंद्रे सो पंद्रे सो मापत बताओ तो जहां पर हमारी प्रैक्टिकल कंसेप्ट फेल हो जाते हैं वहाँ पर हम फॉर्मले के माद्ध हमसे इसे सॉल्व कर सकते हैं और बहुत जल्दी जल्दी आंसर निकाल सकते हैं ना तो अगर सोचो यहां पर हमें 150 मापत निकालना हो तो हमें सोचने में कितना टाइम लोगा है कब हम आंसर देपाएंगे और यहां पर maximum probability है कि हम गलती कर सकते हैं लेकिन फॉर्मले में बिल्कुल surety है कि हमसे गलती नहीं होगी अगर हमारी calculation बिल्कुल ठीक है देखेजिए इसके बाद यह तो था इसका पहला कंस है उसके बाद अवं चलते हैं next मैं आपको दिखा दूँ मुरारी बुक है और मुरारी की बुक में से सबसे पहला एक्जामपल है आज मैं आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ इसके बाद आप देखे पहला question दूसरा तीसरा चौत है या आपको solve करना है अगर कोई भी doubt आए तो आप में whatsapp पर question number लिखे बेजिए आपको इसका solution प्रोवाइड कराया जाए अगली वीडियो में पहले आपके doubt से clear करें जाए करेंगे जब ही आगे चलेंगे इसके बाद मैं आपको इस वीडियो माज example second बताने वाला हूँ इसके basis पर आपको पांच और शे अपने आप करना example third करा हूँ हाँ सेवन तो रिट अपको करना example fourth करा हूँ हाँ 9th, 10th, 11th या आपको करना example 5 करा हुआ इसके basis पर आपको 12 और 13, 14 यानि कि आज आपको यहां तक cover करना 14 तक और जैसे कि मैं आपको कहा आपको 5 lectures में आपका chapter बिल्कुल फिनिश राएगा तो देखिए अब example second example second क्या है आपका जैसे कि बुक दिखाता हुआ आपको देखिए example second है आपका समांतर शेनी 357 दिख लेता हुआ ना समांतर शेनी 3,5,7 अप्टु डॉट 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 लंचास का अंत से दसवा पद जात करो देखिए पुरा फोश्चन यह रहा आपको सभी को दिख जाएगा समांतर शेनी 357 अप्टु डॉट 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 लंचास का अंत से दसवा पद जात कीजिए जब आप इसके next question देखेंगे ना सब्सक्राइब करेंगे और एक बार फिर बोल देता हूं अगर कोई भी डॉट है अगर आपके सारे question में भी डॉट है तो आप में WhatsApp पर उन question के number लिकर भेज़ दें और book का नाम आपको सारा solution एक एक question बिलकुल कराने के बाद जब अब ही आगे की वीडियो में आगे course कराया जाएगा don't worry देखिए अब अब मैं इसका solution बता हूं देखिए पहले थोड़ा सा रफ समझिए रफ में मैं आपको थोड़ा practical aspect पताता हूं इसके बारे में देखिए हम से गया तीन पांच साथ अप्र डॉडट उनचास का अंत से 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 49, 41, 43, 45, 47 और उनचास तीन से स्टार्ट थी और उनचास तक की गिंतिया थी मैं लिख दिया दो दोगा difference क्यों लिए है क्यों आप देख सकते हैं स्रीज में कितने का difference है दोगा difference तो प्लस यहां है, दो प्लस यहां है, अब देखिए और उनचास का अंत से दसमा पत, तो उनचास का अंत से दसमा पत, देखोगे, अंत से मतलब पीछे से, तो पहला पत उनचास, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांच, छह, साथ, आठ, नो, और दस, आपका answer इसमें यहां ह लेकिन यहां भी वही बात है कि फॉर्मला क्यों लगा रहे हैं कि हमें पर में प्रिजेंटेशन यह नहीं देनी यानि कि पेपर में हमारे वह आपके वो ना कि यह चाहा, आप कुछ और से में सेरीस देता और आपसे कहता यहाद़ प्रोब्लम आएगे प्रेक्ट कला स्टेक्ट से यहाप यहां वह मंक्या लगाएंगे यहापर हमद्र फॉर्मुला तो कि यहां पर क्या होगा एकक प्लस की जगे एल माइनस इन माइनस वन इंटु जी अब बात आई कि एल क्या है तो देखिए एल का मतलब बता है लास्ट डिजिट तो एल का और हिंदी में बोलते हैं अन्तिम पद अन्तिम पद तो जब आप देखेंगे अन्तिम पद एल बरावर अन्तिम पद क्या है 49 नमबर ओफ टर्म पदों के संके कितनी है 10 अच्छा इसमाँ प्रितम पद की तो ज़रूद है नहीं अच्छा डिडी का मतलब बतांतर डिए बरावर इसेकंड माइनस फरस्ट सेकंड आप देखेंगे सेकंड क्या है 5 फरस्ट क्या है थर्ड जो क्या आपने यह इन देख लिया था सेकंड पांच और फर्स्ट का थी पांच में से तीन गया दो बस अब फॉर्मले में रखिए सॉल्फ कर दीजिए एल की वैल्यू कितनी है कितनी है टैन माइनस वन मल्टिप्लाइवाई डी डी की वैल्यू टू और टी एन आप चाहो तो एन की जगे यह रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि भी आप कौन सा जो टर्माव फाइंड कर रहे हैं टैन आप लिख सकते हैं एन की जगे टी टैन ओके देखेंगे अब और चास कर सकते हैं 31 ऑम्मीट कर संब्सक्राइबों डीफरेंश क्या था फ्रस्ट और सिकिंड में वह भी देख लिए एक वार दून हुश्चों में बेसिकली डिफरेंस था से इसमाहित पंदर्माव प्द पूछरा था पंदर्माव मतलब शूरू से सीचल रही थी और पंदर्मा नंबर लिख लिए तीन से लेगे उड़न चास तक जैसे कुश्चन में कह रहा था कि भी तीन से उड़न चास तक लेकिन जब मैं इसमें पीछे चला था पीछे दस्मापत इसलिए आप मैंने इसके बाद हम चलते हैं इसकी थर्ड कंडिशन का है जहां से पढ़िए थर्ड कंडिशन हमसे कहता है किसी समांतर श्रीयोंगा एन वापत ट्व एन माइनस वन है मैंसे भी लिख लेता हूं एक्जामपल थर्ड किसी समांतर श्रीयोंग का एन वापत ट्व एन माइनस वन है किसी समांतर श्रीयोंगा एन वापत ट्व एन माइनस वन है तो इसका आठमा पत ग्याद कीजिए कुनसा पत ग्याद करना ए आठमा देखिए अब इसमें हमसे एक बात पूछी है पहली खेल आठमा पत कीजिए इसमय हमसे पूछा है इसमय कि आठवा पद ग्यात करो नमब दो पाँच वा पद ग्यात करो या आप से ही कहने लगे कि भई आरवा पद ग्यात करो देखिए बस इतना बहुत है अब इसका solution समझे लिए है देखिए जब आप देखेंगे हमसे question में गया रहा था किसी समान किसी समांतर शेयर नहीं का n वा पद 2n-1 है तो सबसे पहले हम निकलेंगे कि एन वा पद बरावर 2n-1 सबसे पहले हमें कौन सा पत क्यात करना है आठ तो देखिए नमबर एक सिंपल बस एन की जगए आठ रख दो आठ वा पद बरावर 2 multiply वही एन की जगए 8-1 दो अठे 16 और 16 में से एक पंद्र है तो आठ वा पत क्या है पंद्र है बस इसी किरम में क कंडिशन लिखेंगे यही कि एन वा पद बरावर 2n-1 अब हमें कौन से जात करना है अब पहले हमने 8 मा पद निकाला क्योश्चन में कह रहा था एक में यह दो कंडिशन में आपको अपने पास से दिया है पहला पांच मा पद तो देखिए एन कीजिए बस पांच रख कि अब सकता क्या है से मैं साभी क्या रहा है कि और कहीं से भी देख लीगी है यह यह बात एक है एन वपद 2N-1 अब मैं आर वपद गयात करना है तो आर वा पद बरावर 2 multiply by r-1 यान कि यह हो गया 2 r-1 समझ में आ गया होगा यान कि इसका मतलब क्या हुआ कि जो भी हमसे पत करेगा हम उसे एन की जगे वहाँ से इंपुट कर देगी अग्जांपल फॉर्थ एक्जांपल फॉर्थ एक्जांपल जब आप फॉर्थ देखेंगे एक्जांपल फॉर्थ में है हमसे क्या रहा है यदि यदि ए प्लस टु कॉमा थरी ए कॉमा फोर ए प्लस वन देखें मैं बरीच से भी दिख लेता हूं केंडिशन को ए प्लस टु कॉमा फॉर्थ ए ई फॉर्थ ए प्लस वन समानतर श्रीयने में हो तो A कमान गयात कीजिए देखे कभी भी आपसे एक वर्ष द्वार रहा हूं चुनिए यदि A प्लस 2 कोमा 3A कोमा 4A प्लस 1 यानि कि एक तो टर्म होगी आपकी ये A प्लस 2 फरिया कोमा हो गया 3A एक टर्म आपकी ये होगी और एक लास तर्म ये 4A प्लस 1 समानतर श्रीयने में हो तो A कमान गयात कीजिए आप देखिए कभी भी आपसे ऐसे मान गयात करवाए A का B का C किसी भी चीज़ का और कुश्चन में कहें कि जो हमें सिरीज दिया वो A P में है पसम A की कंडिशन लगा ही ने सवालों में 2nd माइनस 1st बरावर 3rd माइनस 2nd 2nd सेकंड क्या है 3A ये 1st डिचित हो गई ये 2nd और ये 3rd देखिए 3A माइनस 1st क्या है A प्लस 2 बरावर 3rd क्या है 4A प्लस 1 और 2nd क्या है 3A बस अब normal calculation है 3A माइनस के A और माइनस के 2 4A प्लस 1 माइनस के 3A 3A में से A less करोगे 1A तो आपका बच्चागा 2A माइनस के 2 बरावर 4A में से 3A less करोगे तो आपका A प्लस 1 तो जैसे कि अब आपको पता है A वाली digit एक तरफ और numbering एक तरफ चेंज दा साइड तो 2A प्लस का A इधरा के माइनस का हो जायागा जब साइड चेंज करेगा अपनी A माइनस का 2 इधरा के प्लस का 2A में से A less करेंगे तो बच्चागा आपका A और 1 और 2 आपका एड़ हो गया तो यह हो गया तो A की वैल्यू कितनी आगई A is equal to 3 अगर आपको आंसर वेरिफाई करना तो देखें कि वेरिफाई दांसर आप एक वार दुबार आसे चलिए कंडिशन देखें तो आप जब इसमें देखेंगे आपकी जो सेकेंड टरम थी वो क्या थी 3A है और फस्ट क्या थी A plus 2 3A माइनस A plus 2 is equal to 3rd क्या थी 4A plus 1 4A plus 1 minus 2 क्या थी 2 आपको हीं से दिख रही होगी 3A इसमें A की value रखेंगे putting value of A और A की value कितनी है 3? A की value कितनी है यह यह रही 3 तो देखेंगे एक जगे जब आप 3 रखेंगे 3 multiply by 3 minus 3 plus 2 4 multiply by 3 plus 1 और minus 3 multiply by 3 3 3 is a 9 और यह आपके 3 और 2 दोनों मिलकर होगे 5 बरावर 4 तिया 12 है 12 और एक 13 minus 3 तिया 9 9 में से 5 गया 4 और 13 में से नोगे 4 बोत और equal यह आपका होगे answer बेंगे clear concept इसके बाद अब एक जी जोड देखेंगे अभी एक last example है इस और finish कर लेते हैं फिर आज का टार्गेट हमारा complete हो जाएगा example 5 देखिए सबसे पहले example 5 को हम read करते हैं इसमें कहरा है example 5 में श्रियनी 1 3,5,7,9,11 up to dot dot का कौन सा अपत 55 होगा तो देखिए पहले में इस question को लिख लेता हूँ example 5 यह राईड़ा श्रियनी एक, तीन, पाँच साथ, नो, ग्यारे up to dot dot का कौन सा पत का कौन सा पत 55 होगा बस देखिए का कौन सा पत 55 होगा तो देखिए इसमें भी मैं सबसे पहले आपको कुछ रफ बताना चाहता हूँ तो ध्यान देंगे रफ पहले मैं एक से ले के 55 की गिंतिया लगे लेका हूँ एक, तीन, पाँच साथ, नो, ग्यारे देखो बच्चो इस कंसेप्ट में थोड़ा टाइम तो लगता है लेकिन आपको बहुत डीप नोलिज में जाएगी प्लीज ध्यान से देखना एक, तीन, पाँच, साथ, नो, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 20, 25, 27, 29, 31, 33, 35, 37, 49, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 55 पच्पन होगा है, और हमसे क्या रहा था यह कुर्ष्चन में कौन सा पच्पन होगा है पच्पन तक हमागे तो देखिए, पहला पद क्या है, एक, दूसरा पद क्या है, तीन, फिर तीसरा पद, चौथा, पाँच, शे, साथ, आठ, नो, दस जारे, बारे, तेरे, चौदे, पंदरे, सोले, सतरे, अठारे, उनिस, बीस, एकिस, बाईस, तेज, चौबिस, पच्पन, पच्पन होगा, यह दो था प्रैक्टिकल कंसेप्ट, अब चलते हैं, पेपर में कैसा सोलूशन करेंगे, देखिए, तो याद रखना कौन सा आया, अठाइस वा पद, देखिया, अब प्रैक्टिकल कंसेप्ट की बात करें, तो वही फिर A की फॉर्मला आवस, TN परावर, A पिलस, N-1 इंटू D, तो TN, अब हमें इसमें क्रॉशन में TN दे दिया, इसना पता दिया, कि जो पद है, वो कौन सा है, पच्पन, तो हमने इसकी पुट कर दिया, पच्पन, A, A हमें पता है, यह क्रॉशन में, A क्या है, एक, देखो, अब इस क्रॉशन में पूरी डीटेल नहीं लिख रहा हूं, वो आपको लिखनी है, जिसे डीटेल का मतलब, कि प्रितम पद, A बरावर, एक, और पदांतर, D, बरावर, सेकंड, माइन जो भी लाइस करके, N, N हमारे पास question में है नहीं, minus 1, और D, D की value करें, बात करें, तो तीन में से आपका, जब एक हटेगा, तो यहाँ है, आपका 2, तो पच्पन, is equal to, 1 plus, 2 के अंदर multiply कर लो, यह चाहता इसरे अंदर, calculation आप ऐसे चाहें वैसे कर सकते हैं, प्लस का और नही 54, 54 is equal to, N minus 1 multiply by 2, 2 से हमने इसे divide कर दिया, 27, 27 is equal to N minus 1, minus का गए इधर जाके, प्लस का 27 plus 1 is equal to N, तो यहाँ का N बराव वहाँ के 28, 28, 28 पर हमारा आजर यह, 28, 28 हमारा हमारा क्या होगा, पच्पन होगा, बस आज हम इसे हम इसे हमारा क्या होगा, पच्पन होगा, बस आज हम इ और बुक मोर देख लिए आप लोग देखें एक वाद फिर देखें जदिहां से मैंने आपको आज सबसे पहले सबसे पहले सबसे पहले हैं तो आपको देखेगा बीच गड़ित बीच गड़ित में इस बुक का दूसरे चेप्टर है समानतर शिरनी जिस हम शॉर्टकट में एपी भी बोलते हैं या अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन सबसे आपको अपको एपी जीपी एच भी कराऊंगा और मैंने ये बात बताई दिये के हर एक चेप्टर प आपका पूरा कॉर्स कंप्लिट हो जाएगा देखिए अब इसमें सबसे पहले समानतर शिरनी आज मैंने आपको कराया इसका एक्जामपल फर्स्ट जो कि अमीद आपको समझ माया होगा इसके बीसिस पर आपको फर्स्ट सेकेंड और ये थर्ड फॉर्थ कुष्टन करना है आपको करते जाना है और आपको यहां तक कंप्लीट करना है कुष्टन नमबर 14 अगर कोई भी डाउट आए तो आप पूछ सकते हैं मुझे वाट्सप पर या आप कमेंड बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं कि कौन से कुष्टन आपको बताना है तब ही हम वीडियो में उस प्रोग्रेशन तो आप इसमें देखेंगे है इसमें आप देखिए बहुत सारे कुष्टन इस टाइप के फाइंड दा एक मिनट हाँ देखिए फाइंड दा फिफ्थ टरम आप दा एपी टू कॉमा सेवन कॉमा ट्वैन तो इसमें आपको यह करना के सिरीज दी और आपको फिफ टरम फाइंड करनी है सेम इसी करम में आपको इसमें भी करते हुए जाना है और जो आपके डाउट्स आएंगे वो आप हमें वाट्सप के जरीए पूछ सकते हैं ओके गाइस ओके थैंक्यो